अपने पति का नाम अपनी जुबान पर क्यों नहीं लेना चाहिए, लेने से क्या होता है, जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार मित्रों, हमारे चैनल बात मन की पर आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि जो लड़कियां, जो महिलाएं अपने पति का नाम लेती हैं और अपने पति का नाम लेने से क्या होता है। पति पत्नी का रिश्ता ऐसा वैसा रिश्ता नहीं है, बहुत पवित्र रिश्ता होता है। पति पत्नी का रिश्ता एक जन्म का नहीं, सात जन्म तक होता है। लेकिन आप आपके पति पत्नी का रिश्ता कितने जन्म तक हुए हैं ये किसी को पता नहीं होता। मगर हाँ, अपने पति की मंगल एवं लंबे उम्र पाने के लिए हमें प्रार्थना जरूर करनी चाहिए। जो बहनें अभी तक शादी नहीं की हैं उनके लिए भी हमारी यह पोस्ट बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि उन्हें तो आज नहीं तो कल विवाह करना ही होगा। विवाह करने से पहले अगर आप इस बात को जान लेंगे तो आने वाले समय में आपके लिए अच्छा ही होगा। हिंदू धर्म की माने तो पति को साक्षात भगवान का दर्जा दिया गया है। इसके अनुसार पति की आज्ञा का पालन करना पत्नी का कर्तव्य माना जाता है। कुछ प्राचीन मान्यताओं के अनुसार पति का नाम लेना अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन आजकल के इस फास्ट फॉरवर्ड ज़माने में लव मैरिज का प्रचलन बढ़ता चला जा रहा है, जिस कारण लड़कियां बेझिझक अपने पार्टनर का नाम लेती हैं। लेकिन हिंदू धर्म के अनुसार अपने पति का नाम न लेने के पीछे एक ठोस कारण बताया गया है। ज़्यादातर लोग जानते होंगे कि प्रार्थना से साधारण व्यक्ति भी देवतुल्य हो जाता है। स्त्री जो खुद एक शक्ति का प्रतीक होती है, जब अपने कर्म, वचन और धर्म से अपने पति को पूजती हैं तो वो आम आदमी में कुछ दिव्य शक्ति आ जाती है। लेकिन आजकल की इक्कीसवीं सदी में लड़कियां अपने पति को उनके नाम से ही बुलाती हैं, क्योंकि वे सब इन बातों पर विश्वास नहीं करती और इन सब पुराने रीति रिवाजों को नहीं मानती।
हैं।
लेकिन जमाना कितना भी आगे निकल जाए, कुछ पुराने रीति रिवाज हमेशा यही रहते हैं और उनका पालन करना भी जरूरी समझा जाता है। बहुत सी महिलाएं आज भी इन सभी परंपराओं का पालन करती हैं। परंपराओं के अनुसार हर रिवाज के पीछे कोई कारण जरूर होता है। वही पति के नाम न लेने के पीछे भी एक कारण है। आइए जानते हैं क्यों नहीं लेती पत्नियां अपने पति का नाम। हमारे शास्त्रों के अनुसार महर्षि वेद व्यास जी को भगवान का अवतार माना गया है। उनकी मुख से निकली हुई वाणी को गणेश जी ने स्कंद पुराण में भी लिखा है। स्कंद पुराण में लिखा है कि जिस घर में पतिव्रता स्त्री आती है उस घर में रहने वाले लोगों का जीवन खुशियों से भर जाता है। अब आपको बताते हैं कि महिलाएं क्यों अपने पतियों को नाम से नहीं बुलाती हैं। दरअसल स्कंद पुराण में लिखा है कि पतियों को नाम से बुलाने पर उनकी उम्र घटने लगती है, इसलिए पतियों की लंबी आयु के लिए महिलाएं कभी भी उनके नाम से संबोधित नहीं करती हैं। इसके अलावा स्कंद पुराण में ये भी लिखा हुआ है कि वही महिलाएं पतिव्रता स्त्री कहलाती हैं जो अपने पतियों के खाने के बाद ही भोजन करती हैं।
वास्तव में
देखा जाए तो एक नारी के लिए सर्वप्रथम ईश्वर उनका पतिदेव होता है। जब तक पत्नी के पास पति है तब तक उनके तब तक उनके सारे दुख का नाश होता है। आप देख सकते हैं कि पत्नी के कितने भी संकट आए, वह संकट दूर करने वाला उसका अपना पति होता है। पति है तो पत्नी के लिए सारी खुशियां हैं। समाज में सिर ऊंचा उठाकर वो चल सकती हैं। जिस नारी के पति कम उम्र में ही गुजर जाते हैं, उन्हें पता है कि पतिदेव के ना रहने पर कितना दर्द होता है। थोड़ा बहुत अगर गलती हो जाए तो समाज में तरह तरह की बातें सुननी पड़ती हैं। पतिदेव नहीं होने पर पूरे परिवार का दायित्व कौन निभाएगा, कैसे चलेगी संसार, इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए एक नारी के लिए पतिदेव सर्वप्रथम ईश्वर होता है। पुराण के अनुसार पति पत्नी के प्रेम से ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। कहा गया है कि जिन दंपति के भीतर अटूट प्रेम से बंधे हुए रिश्ते होते हैं, उन्हें भगवान शिव, माता पार्वती का आशीर्वाद हमेशा प्राप्त रहता है। और बात तो यह है कि एक पति के लिए भी पत्नी बहुत बड़ा मिसाल होता है। पत्नी के लिए जीवन जीने का पति को मार्ग मिल जाता है, जिसके कारण हर पत्नी को अपने पतिदेव के लिए भगवान से प्रार्थना अधिक करनी चाहिए। पतिदेव अगर जाने अनजाने में पाप कर रहे हैं तो पत्नी पति के किए हुए पाप को नष्ट कर सकती है। पुराण के अनुसार अगर किसी के पति पाप कर रहे हैं और पत्नी यदि भगवान की पूजा अर्चना करे अपने पतिदेव के लिए तो पति का आधा पाप नष्ट हो जाता है। पति का नाम पत्नी को क्यों नहीं लेना चाहिए, ये बात आप दादी या नानी से भी जानकारी प्राप्त किए होंगे। ऐसी पवित्र शिक्षा हमारे पूर्वज पहले ही देकर चले गए हैं और यह बातें हमें एक्सेप्ट भी कर लेनी चाहिए। अगर कोई स्त्री अपने पति का नाम जुबान पर भूल से ले ले तो उस समय उसे भगवान शिव का स्मरण कर लेना चाहिए। हिंदू धर्म की माने तो पति को परमेश्वर यानी भगवान का दर्जा दिया जाता है। इसका कारण यह है कि किसी की प्रार्थना करने से वो देवतुल्य हो जाता है। महिलाएं खुद एक शक्ति हैं, यदि वे किसी को पूजती हैं तो माना जाता है कि वो भी देवता के समान हो जाती हैं। प्रिय मित्रों, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। पूरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।